राधे राधे दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे holi 2024 Mein Kab hai, जाने सही तारीख, holikadahan के तारीख व शुभ मुहूर्त, holikadahan पूजा की विधि और holikadahan के समय क्या करें। holi रंगों का त्योहार हर साल फाल्गुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। holi दो दिन की होती है। पहले दिन पूर्णिमा पर holikadahan किया जाता है और इसके अगले दिन holi होती है। इस दिन सभी एक दूसरे को रंग और गुलाल लगाते हैं। इस बार holi वाले दिन चंद्र ग्रहण भी लग रहा है। हालांकि ग्रहण का धार्मिक महत्व नहीं है क्योंकि यह भारत में दिखाई नहीं देगा। 2024 में holi का शुभ मुहूर्त पूर्णिमा तिथि प्रारंभ 24 मार्च 2024 को सुबह नौ बजकर चौवन मिनट से पूर्णिमा तिथि समाप्त 25 मार्च 2024 को दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर। 25 मार्च को holi मनाई जाएगी और holikadahan 24 मार्च को है। holikadahan का शुभ मुहूर्त 24 मार्च को देर रात ग्यारह बजकर तेरह मिनट से लेकर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक है। holikadahan का कुल शुभ मुहूर्त एक घंटे चौदह मिनट का है। holikadahan की पूजा विधि। फाल्गुन माह की पूर्णिमा तिथि को holikadahan किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि holikadahan से आसपास के वातावरण में नई एवं सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, साथ ही लोगों के कष्टों का खात्मा भी होता है। holikadahan के कुछ दिन पहले से ही किसी एक स्थान पर पेड़ की टहनियाँ, गोबर के उपले, सूखी लकड़ियाँ, घास फूस आदि इकट्ठा की जाती है। holikadahan से पूर्व होलिका की पूजा की जाती है। इस दिन होलिका के पास पूर्व या उत्तर दिशा में मुख करके बैठ जाना चाहिए। फिर गणेश और गौरी की पूजा करनी चाहिए। इसके बाद ओम होलिकाय नमः होलिका के लिए, ओम प्रहलादाय नमः भक्त प्रहलाद के लिए और ओम नरसिंहाय नमः भगवान नरसिंह के लिए जाप किया जाता है। holikadahan के समय अग्नि में गेहूं की बालियों को सेका जाता है, फिर उनको बाद में खा ले। कहा जाता है कि इससे व्यक्ति निरोगी रहता है। इसके बाद बरगुल्ले की चार मालाएं ली जाती है और इनमें से एक पितृ के लिए, एक हनुमान जी के लिए, एक शीतला माता के लिए और एक माला परिवार के लिए चढ़ाई जाती है। फिर होलिका की तीन या सात बार परिक्रमा की जाती है। परिक्रमा करते करते कच्चा सूत होलिका के चारों ओर लपेटा जाता है। फिर लोटे का जल तथा अन्य पूजा सामग्री होलिका को समर्पित करनी चाहिए। चावल, गंध, पुष्प, माला, रोली, गुड़, साबुत हल्दी, मूंग, बतासे, गुलाल, नारियल, गेहूं की बालियां आदि से होलिका की पूजा करें। फिर अपनी मनोकामनाएं कहे और गलतियों की क्षमा मांगे। holikadahan के दौरान अगर कुछ उपाय किए जाए तो जीवन की समस्याओं का अंत होता है।
सुख समृद्धि के लिए holikadahan के समय अगर अनाज की आहुति दी, दी जाए तो परिवार में सुख समृद्धि बनी रहती है। ऐसे में आप भुट्टे के दाने, उड़द, गेहूं, मसूर, चना, चावल या जौ में किसी एक चीज को चढ़ा सकते हैं। आर्थिक संकट से छुटकारा पाने के लिए देसी घी में भीगे हुए दो बतासे, दो लौंग और एक पान के पत्ते की आहुति देनी चाहिए। इससे घर में धीरे-धीरे धन का संकट समाप्त होने लगता है और आर्थिक समस्याएं दूर हो जाती है। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले, जिससे मेरी अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।